नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। सुबह हम लोगों ने एक से पचास तक जो 2018 के top most important current affairs देखे थे, तो उसी सीरीज़ को हम कैरी ऑन करते हैं और अब हम 50 और बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखेंगे Current Affairs के, जो सब फरवरी और मार्च से रिलेटेड हैं और 10 मार्च से आगे आपको पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। मैक्सिमम आप 15 मार्च तक का पढ़ सकते हैं। वैसे मेरे हिसाब से 10 मार्च तक का Current Affairs सफिशियंट है। तो जनवरी फरवरी को ज़रूर अच्छे से पढ़ लीजिए, जिन भी सोर्सेज से आप पढ़ रहे हैं, जिससे आपका Current Affairs में जो है सब कुछ कवर हो जाए। और जो लोग नए हैं इस चैनल पर, उनको मैं बताना चाहता हूँ कि 14 वीडियो मैंने Current Affairs प्लस जीएस वाली सीरीज, जो मिक्स सीरीज है, उसके अब तक अपलोड कर रखे हैं। और उसके अलावा तेरह और तेरह या चौदह जो है कुल प्योर जो Current Affairs की सीरीज है वो अपलोड कर चुका हूँ। तो अगर आप इतने वीडियो आपने देखे हैं तो ये समझ लीजिए आपको बुक को हाथ लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने सब कुछ जितने भी सोर्सेज से पॉसिबल था Current Affairs का सब कुछ मैटर अपलोड कर दिया है। तो अगर आपको समय मिले तो आप उसको जो है देख सकते हैं। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम। सहरिया, बैगा और भोटिया, ये तीन जनजातियां हैं जो कुपोषण से जो है ग्रसित रहती हैं। तो इनको प्रति माह एक हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए मध्य प्रदेश राज्य ने इनिशिएटिव लिया है। उन्होंने ये घोषणा की है कि इन जनजातियों को कुपोषण से मुक्ति दिलाने के लिए प्रति माह एक हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता की जाएगी। भारतीय बैंक, जिसे आरबीआई ने कुवैत और सिंगापुर में प्रतिनिधि कार्यालय की खोलने की अनुमति दे दी है, तो ऐसा भारतीय बैंक कौन सा? फेडरल बैंक, जो एक भारतीय बैंक है, ये अब जो है कुवैत और सिंगापुर में अपने कार्यालय खोल सकेगा। आईसीजीएस सुजय, ये क्या है? एक अपतटीय निगरानी जहाज है जो तटरक्षक बल में शामिल किया गया है 21 दिसंबर 2017 को। क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि किस कंपनी द्वारा बनाया गया है, तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड द्वारा ये बनाया गया है या विकसित किया गया है। फिर विश्व का पहला पॉलिटिकल रिपोर्ट, मतलब ऐसा रिपोर्ट जो है जो पॉलिटिकल बातें करता हो, पॉलिटिकल चीज़ों पे की एक्टिविटी करता हो, तो इसका नाम रखा गया है सैम, ये न्यूजीलैंड ने बनाया है। इजराइल के सहयोग से फूलों की खेती के लिए उत्कृष्टता का केंद्र खोला गया है, कहाँ पर? तमिलनाडु में। Centre of excellence for floriculture खोला गया है तमिलनाडु में। और इसमें देश आपको याद रखना जरूरी है कि ये इजराइल के साथ सहयोग समझौता जो हुआ है उसके अंतर्गत खोला गया है। फिर योग को खेल गतिविधि के रूप में आधिकारिक मान्यता दी है, मतलब योग को खेल में शामिल किया किसने? सऊदी अरब में रिसेंटली।
उत्तर भारत का सबसे बड़ा तितली संरक्षण पार्क, ये क्वेश्चन संभावित है, इसको जरूर याद कर लीजिएगा। ये गुरुग्राम या जो पुराना गुड़गांव जिस नाम से तो गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा। उत्तर ने भारत और नेपाल द्वारा एक संयुक्त परियोजना के रूप में एक पुल का निर्माण किया गया है, उसका नाम है काली गंडक नदी, जो चाइना के बॉर्डर तक जो है जाता है। फिर भारत के पूर्वी क्षेत्र का पहला कन्फ्यूशियस क्लासरूम, तो कन्फ्यूशियस क्लासरूम क्या होता है? चीनी भाषा सिखाने के लिए ये क्लासरूम्स बनाए गए हैं और ये भारत और चीन में कुछ समझौते हुए थे, उसके अंतर्गत ये खोले गए। तो सबसे पहला जो खोला गया है कन्फ्यूशियस स्कूल क्लासरूम, वो कोलकाता में खोला गया है। विश्व के सबसे बड़े सोलर प्लांट का शिलान्यास कहाँ किया गया? अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया था, रीवा, जो कि मध्य प्रदेश में है। फिर कालेश्वर लिफ्ट सिंचाई परियोजना, जितनी भी सिंचाई परियोजनाएं हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, तो ये तेलंगाना में जो है स्थापित की जा रही है। ट्यूरियल जल विद्युत योजना ये मिजोरम में है और इसकी जो है क्षमता कितनी है? 60 मेगावाट। उजाला मित्र योजना, उजाला मित्र, उजाला शब्द आप कहीं भी किसी भी योजना में देखिए तो उजाला शब्द जो है एलईडी के वितरण और ऊर्जा की बचत से संबंधित जो है योजनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसी प्रकार की एक योजना उत्तराखंड में भी शुरू की गई जिसका नाम उजाला मित्र रखा गया और ये एलईडी वितरण से संबंधित है कि सभी को जो है सस्ते दामों पे एलईडी उपलब्ध कराई जाए, जिससे जो है ऊर्जा की अधिकाधिक बचत की जा सके। वर्मी कंपोस्ट इकाई की जो है स्थापना की जा रही है, ये कहाँ पर? Uttar Pradesh में। दुनाव जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये उत्तराखंड में है, पौड़ी गढ़वाल जिले में। और ये किस नदी पर बना है? नयार नदी। क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि किस नदी पर है, तो नयार नदी पर है दुनाव जल विद्युत परियोजना। गुरु शिष्य नामक छात्र शिक्षक संवाद कार्यक्रम किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये राजस्थान ने शुरू किया है। फिश पॉन्ड, जैसा कि आप नाम से स्पष्ट है कि फिश के तालाब, यानी ये फिश पॉन्ड योजना जो है ये उड़ीसा सरकार द्वारा प्रारंभ की जा रही है। उत्तरी पूर्वी ग्रामीण आजीविका परियोजना, जिसका जो है दूसरा नाम है अद्वितीय योजना, ये चार राज्यों में चलाई जा रही, चारों पूर्वोत्तर के राज्य हैं, इसीलिए इसका नाम है उत्तर पूर्वी। तो मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, त्रिपुरा, इससे इस तरह के क्वेश्चन जरूर आएंगे। और इसमें चारों नाम नहीं होंगे, तीन मिस, तीन होंगे, एक कोई मिसिंग होगा, एक चेंज कर दिया जाएगा, तो आपको वही बताना होगा किसमें नहीं चलाई जा रही। तो मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम और त्रिपुरा, ये चारों नाम बिल्कुल याद कर लीजिए। फिर नवकृष्ण चौधरी सेवा उन्नयन योजना, ये योजना जो है कृषि भूमि सिंचाई से संबंधित है, कृषि भूमि सिंचाई की सुविधाओं को बढ़ाने से संबंधित है, तो ये उड़ीसा सरकार द्वारा प्रारंभ की गई है। नर्मदा पार्वती लिंक परियोजना को अभी हाल ही में मंजूरी दी है किसने? मध्य प्रदेश ने। Food safety on wheels mobile labs जो है इस तरह की चलाई जा रही हैं, ये गोवा में है, जो मोबाइल यूनिट हैं फूड सेफ्टी की चेक टेस्टिंग करने के लिए, चेकिंग करने के लिए। सार्वजनिक खरीद पोर्टल एक है एमएसएमई, ये किस मंत्रालय द्वारा जो है ये पहल शुरू की गई है? तो सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय है जिसके द्वारा एमएसएमई पोर्टल की शुरुआत की गई है। <clears throat> इसका फुल फॉर्म क्या है अभी आप गूगल में सर्च करके देख के लिख लीजिएगा। विवेकानंद यूथ अवार्ड योजना पुनः प्रारंभ कर दी गई है किस प्रदेश में? Uttar Pradesh में। तो ये यूपी से रिलेटेड सवाल है, इसलिए ये पूछा जा सकता है। ऑपरेशन सहायम क्या है? तो ऑपरेशन सहायम नौसेना का एक अभियान है जो ओखी चक्रवात जो है केरल तट पर आया था, उसके विरुद्ध ये चलाया गया है था। ललिमा लालिमा रथ योजना एनीमिया के विरुद्ध जो है मध्य प्रदेश में चलाया गया एक स्वास्थ्य विभाग का अभियान था, जिसमें एनीमिया ग्रसित महिलाओं, बच्चों और लोगों को जो है उनका स्पेशल तरीके से इलाज किया जा रहा था। उनको जो है आयरन और फोलिक एसिड इन सब की गोलियाँ जो है वितरित की गई। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? जॉर्ज कुरियन। लेकिन ये चर्चा में क्यों आया? तो अभी हाल ही में आठ राज्यों में जहाँ हिंदू अल्पसंख्यक मात्रा में है, तो उनकी उनको अल्पसंख्यक का दर्जा हिंदुओं को देने के लिए एक जो है सुप्रीम कोर्ट ने स, समिति का गठन किया है, जिसके जो है अध्यक्ष बनाए गए हैं समिति के जॉर्ज कुरियन। इसीलिए ये जो है चर्चा में आया इनका नाम। भारत अंतर्राष्ट्रीय कॉफ़ी महोत्सव ये 16 से 19 जनवरी 2018 को बेंगलुरु में आयोजित हुआ। कॉफ़ी को लेकर था और कॉफ़ी के साथ अपने को व्यक्त करें, ये इसका टाइटल या जो है थीम थी इस महोत्सव की। बोधि पर्व विरासत के के बिम्स्टेक उत्सव, इसका आयोजन कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया 8 से 10 सितंबर दिसंबर 2017 को। फिर विश्व वेद सम्मेलन, वेदों पर और उपनिषदों पर यह सम्मेलन हुआ था। इसमें कई वेदों का जो है इंग्लिश अनुवाद और कई भाषाओं में अनुवाद भी प्रस्तुत किया गया। तो ये नई दिल्ली में आयोजन हुआ इसका।
यूनेस्को विश्व पर्यटन एवं सांस्कृतिक सम्मेलन 2017 कहाँ पर आयोजित हुआ? मस्कट जो है ओमान में। और ये इसका ध्येय वाक्य क्या था? सतत विकास को बढ़ावा देना। तो इसकी थीम क्या है? सतत विकास को बढ़ावा देना। थीम से क्वेश्चन आ सकते हैं, जो इसको ध्यान से जो है याद रखिएगा। और ये भी पूछ, क्वेश्चन आ सकता है कि ये किसके द्वारा आयोजित किया गया? तो विश्व पर्यावरण, विश्व पर्यटन एवं सांस्कृतिक सम्मेलन 2017 यूनेस्को द्वारा प्रारंभ किया गया था, आयोजित किया गया था। फिर अंतर्राज्यीय बस सेवाओं हेतु Uttar Pradesh सरकार द्वारा दो अन्य राज्यों से समझौता ज्ञापन किया गया है। वो कौन से हैं? उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर। भामाशाह स्वास्थ्य बीमा योजना कहाँ पर प्रारंभ की गई? राजस्थान में। सशस्त्र सेना झंडा दिवस 7 दिसंबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोध दिवस ये 9 दिसंबर को मनाया जाता है। और विश्व मृदा दिवस जो 5 दिसंबर को मनाया गया, उसमें थीम थी ग्रह की देखभाल भूमि से शुरू होती है। तो मैंने जैसे कि अभी लास्ट वीडियो जो डाला था एक नेशनल और इंटरनेशनल डेज पर जो इम्पोर्टेंट थे, तो जो पिछले पाँच महीने चार महीने में जितने भी महत्वपूर्ण दिवस हैं उनको ज़रूर तैयार कर लीजिएगा। दिवस से एक क्वेश्चन जरूर आएगा, चाहे उसकी थीम पूछें चाहे उसकी डेट पूछें। फिर बात करते हैं एक दिसंबर 2017 क्या है, तो विश्व एड्स दिवस है, ये सभी को पता है। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि इसका जो थीम थी वो क्या थी, तो मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार है, ये विश्व एड्स दिवस 2017 की थीम थी। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की को सड़क सुरक्षा संबंधी निर्देश जारी करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक समिति का गठन किया है, जिसके अध्यक्ष कौन है? न्यायमूर्ति एम बी लेकूट। तो ये अध्यक्ष का नाम पूछा जा सकता है, समितियों से क्वेश्चन तो आते ही रहते हैं। न्यायमूर्ति एम बी लेकूट, ये आप याद रखिएगा। अपर्णा पोर्टल, तो अपर्णा एक जो है वेबसाइट या पोर्टल है जो उड़ीसा सरकार द्वारा प्रारंभ की गई है, और ये किस लिए है? पेंशन धारकों की सुविधा के लिए, जो पेंशनर्स हैं वहाँ पर उनकी सुविधा के लिए अपर्णा पोर्टल बनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय हिंदी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? फिजी में। भारत महोत्सव जो मनाया जा रहा है अक्टूबर 17 से ही चल रहा है ये, और मार्च 2018 तक पूरा चलेगा। ये कुछ जो है द्वीप हैं उन पे मनाया जा रहा है। तो फिजी है इनमें से, Kiribati, Tonga, Vanuatu, Nauru, Tuvalu और क्विक कुक। तो ये इन द्वीपों पे, ये सब ऑस्ट्रेलिया के जो है उत्तर और पश्चिम पूर्व की तरफ जो है छोटे-छोटे द्वीप हैं। तो इन द्वीपों पर भारत महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है, जहां भारत की सांस्कृतिक विरासत और अन्य जो है भारत की जो है जो कल्चरल विशेषताएं हैं उनका जो है वहां प्रदर्शन किया जा रहा है।
भारतीय Railway द्वारा अभी एक और जो है काम किया गया है कि 150 वर्ष पुरानी दो कुली ट्रेनें, कुली ट्रेनों को क्या कहते हैं, तो श्रमिक गाड़ियां हैं। पहले जब ये प्रारंभ हुई होगी कभी तो इसमें श्रमिकों को जो है इधर से उधर ले जाया जाता होगा, तो इनका परिचालन बंद करने का निर्णय लिया है जो बिहार में चलती थी और फरवरी अट्ठारह में ये प्रारंभ हुई थी। फिर होस्टैक, होस्टैक कार्यक्रम क्या है? Helicopter operation from ships other than aircraft carries carriers. तो ये होस्टैक कार्यक्रम, इसका फुल फॉर्म भी आप याद कर लीजिए, और ये भारत और अमेरिका के बीच रिसेंटली अभी प्रारंभ किया गया है। फिर बात करते हैं प्रेरणा योजना। तो प्रेरणा जो है महिलाओं के अनुकूल कृषि उपकरणों को बढ़ावा देने के लिए एक योजना प्रारंभ की है। किसने? जो कृषि क्षेत्र की लीडिंग कंपनी है महिंद्रा कंपनी, इसके द्वारा प्रेरणा योजना प्रारंभ की गई है। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के अंतर्गत सर्कसों में किस जीव की मान्यता निरस्त कर दी। इसका अर्थ है कि सर्कस में कौन से जीव हैं जिनका अब प्रदर्शन नहीं किया जाएगा, तो हाथी का प्रदर्शन अब सर्कस में नहीं किया जाएगा, ये अब बैन कर दिया गया है सरकार द्वारा। <clears throat> इसमें अलग से ये पूछा जा सकता है कि ये कार्रवाई किस अधिनियम के तहत की गई है, तो आपको बताना होगा कि वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत ये निर्णय लिया गया है। फिर ट्रांसजेंडर्स हेतु राजनीति, मतलब जो ट्रांसजेंडर्स हैं उनके लिए एक राजनीति जो है बनाई जा रही है, 2017 में इसका प्रपोजल रखा गया था, तो ये काम किया है केरल सरकार ने। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा आधार का, सॉरी 2017 का कौन सा वर्ड रखा है, तो यूथ क्वेक को जो है ऑक्सफोर्ड यूथ क्वेक को वर्ड ऑफ द ईयर बताया गया है इंग्लिश में। लेकिन मैं यहाँ पे लिखना भूल गया हूँ, अगर हिंदी का वर्ड पूछ लिया जाए कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा 2017 का word of year in Hindi, तो आधार, जो आधार कार्ड वाला आधार है उसको जो है हिंदी का वर्ड ऑफ द ईयर 2017 घोषित किया गया है। चरक ऐप जो है स्वास्थ्य से संबंधित है और ये प्रारंभ किया है Uttar Pradesh सरकार ने। उमंग ऐप एक ही मंच पर सभी सरकारी सुविधाओं को उपलब्ध कराने के लिए, यानी सारी सरकारी सुविधाओं की लगभग 300 से अधिक सरकारी सुविधाएं हैं, तो इनको जो है एक, एक साथ दिखाने के लिए एक ऐप जारी किया है भारत सरकार ने, जिसका नाम रखा गया है उमंग।
कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा यूनाइटेड नेशंस को एक प्रस्ताव भेजा गया है, जिसमें भारत सरकार ने ये प्रस्ताव रखा है कि 2018 को अंतर्राष्ट्रीय कदन्न वर्ष, कदन्न जो है इसका इंग्लिश नेम आप जान लीजिए, कदन्न शायद हिंदी में आप न याद कर पाएँ, इंटरनेशनल मिलेट्स डे। तो मिलेट्स जो होते हैं ये खाद्यान्न का ही एक पार्ट है, एक तरह का अनाज होता है, इसको मिलेट्स कहते हैं। तो इंटरनेशनल मिलेट्स डे के रूप में मनाए जाने हेतु प्रस्ताव भेजा है यूनाइटेड नेशंस को। नोबेल श्रृंखला भारत 2018 का आयोजन कहाँ किया गया है? गोवा में किया गया है। और इसका जो थीम थी, विषय वस्तु थी, वो थी जीवन पर विज्ञान के प्रभाव। पैराडाइज पेपर लीक्स जो है मामला आपने सुना होगा, तो इसमें 180 देशों के सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स जो है इन्होंने लीक किए थे, सार्वजनिक किए थे। तो इसमें भारत का जो स्थान था, मतलब भारत में जितने व्यक्तियों का इन्होंने नाम लिया, उस क्रम में इस ये भारत का स्थान 19वें नंबर पर जो है था। फिर भारत युवा विकास सूचकांक रिपोर्ट जो है किसके द्वारा जारी की जाती है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो राजीव गांधी राष्ट्रीय युवा विकास संस्थान श्री पेरुम्बदूर द्वारा ये जारी की जाती है। भारत द्वारा ओसीआई यानी overseas citizen of India card के लिए एक विशेष अधिकार जो है प्रदान किए गए हैं एक ही देश को, वो है मॉरिशस। मॉरिशस के नागरिकों के लिए जो है, जो वहाँ पे इंडियन नागरिक, इंडियन मूल के हैं, तो उनको ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया के लिए विशेष अधिकार दे दिए गए हैं। कॉप सेवन ट्वेंटी थ्रू, तो कॉप के बारे में आप जानते हैं कि जो है आ, ये जलवायु परिवर्तन पे जो सम्मेलन होता है जो है, तो इसका आयोजन जो ट्वेंटी थर्ड सेशन था इसका, ये 6 से 17 नवंबर 2017 को बॉन जर्मनी में किया गया। और इस सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की? फिजी ने की। नए प्रत्यक्ष कानून का मसौदा तैयार करने के लिए एक समिति का गठन किया भारत सरकार ने। उसके जो है जो अध्यक्ष बनाए गए हैं वो हैं अरविंद मोदी। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने आज के दिन में दो पार्ट्स में 100 क्वेश्चंस जो है, 100 इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स 2000, ये पूरा डाटा 10 मार्च तक का है, 10 मार्च के आगे का भी इसमें कुछ भी नहीं जुड़ा है और उसकी मैं आवश्यकता भी नहीं समझता हूँ। तो मेरी तरफ से तो मैंने Current Affairs को लगभग लगभग पूरा कर दिया है, लेकिन अभी मैं और बुक्स वगैरह रेफ़र करूँगा अगर मुझे कुछ और नए अच्छे पॉइंट मिले जो इम्पोर्टेंट लगते हैं आपके लिए, तो मैं जो है उस पर एक दो वीडियो अभी और बनाऊंगा। और जीएस और Current Affairs वाली सीरीज़ जो है वो अभी कम से कम उसमें दो तीन वीडियो अभी और बनेंगे। तो दोस्तों मेरा एक लक्ष्य है कि RO की जो आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं उसके लिए मैं मैक्सिमम 25-26 तक ही जो है वीडियो डालूंगा। उसके बाद आप जो है सेल्फ पढ़िए, 10 दिन कम से कम जो है आप जो है चीज़ों को अच्छे से और अच्छे से रिवाइज़ करिए, या मेरे वीडियोस को ही अगर आप रिवाइज़ करना चाहते हैं तो आपको समय मिल जाएगा। होता क्या है, देखिए मैं प्रैक्टिकल बात करता हूँ, मैं इधर-उधर की बातें नहीं करता हूँ। मेरा उद्देश्य जो है केवल अपने वीडियोस को प्रचार करना या इस तरह का नहीं है। मैं दिल से ये चाहता हूँ कि आप लोग का सिलेक्शन हो और वही मेरे लिए सबसे बड़ी खुशी होगी जब आप ये कहेंगे कि सर हाँ आपने ये पढ़ाया था और ये चीज़ें आई थी एग्ज़ाम में और इसकी वजह से जो है मुझे इतने नंबर मिले, मैं सफल हो सका। तो जो सबसे बड़ा आप मुझे गिफ्ट दे सकते हैं वो वही दे सकते हैं। तो मैं इंतज़ार करूँगा आठ अप्रैल का कि आठ अप्रैल को आप जितना बेहतर हो सके उतना करें। Current Affairs मैंने बिल्कुल चुन चुन के रखा है। मेरे, मेरा खुद का अनुभव जो चार पाँच साल का है पेपर्स का, तो मुझे इतना तो आइडिया है कि किन एरियाज से कैसे क्वेश्चन उठते हैं। तो मैं बीच बीच में इसीलिए आपको बोलता जाता हूँ कि ये क्वेश्चन आ सकता है या इसमें इस तरह से पूछा जा सकता है। तो आप जो है मेरे अनुभव का लाभ उठाइए और और जो है अच्छे से अच्छा पेपर करिए। आप जो है थोड़ा सा सोशल मीडिया, व्हाट्सएप, फेसबुक, इन सब से अपनी दूरी को पूरा बना लीजिए। ये लास्ट के जो पंद्रह दिन हैं ये आपके लिए बिल्कुल वरदान है। इन्हीं पंद्रह दिनों में आप जो है बहुत कुछ कर सकते हैं। मेरी शुभकामनाएं हमेशा आपके साथ हैं। आप अच्छे से अच्छा प्रदर्शन कीजिए, मैं यही चाहता हूँ। और आप कमेंट में मुझे बताइएगा अगर आपकी कोई रिक्वायरमेंट हो। मैंने सारे नोट्स भी दे दिए हैं और इधर के जो रिसेंट्स के नोट्स हैं ये भी मैं आपको दे दूंगा। मुझे किसी चीज़ का कोई लालच नहीं है कि मैं किसी लालच की वजह से पढ़ा रहा हूँ। मैं बस एक तरह से समझ लीजिए मेरा शौक़ है, ये मेरा पैशन है कि जो है मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मैं वो काम कर रहा हूँ। और आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं, वो भी एक वजह है। मैं कभी-कभी ये सोचता हूँ कि चलो आज एक ही वीडियो डालते हैं, लेकिन आपके जो कमेंट आते हैं तो मैं मजबूर हो जाता हूँ कि चलिए अच्छा दो वीडियो और बना देता हूँ आप लोग के लिए। तो मेरी आप लोग को हार्दिक शुभकामनाएं हैं, आप अच्छे से अच्छी तरीके से तैयारी करिए और इस RO के पेपर में जो है बहुत अच्छा प्रदर्शन करिए, अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन कीजिए। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, धन्यवाद।